नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम में और मैं हूँ आपके साथ गौरव राजेंद्र। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं, Ajayastromoneyguru जो कि ग्लोबल स्तर पर एस्ट्रो फाइनेंस डिजिटल एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि 42 कमोडिटीज का एनालिसिस आप तक पहुंचाता है। तो चलिए आज के शो में बात करेंगे कि एडिबल ऑयल प्राइस जो है किस तरीके से डाउन हुए हैं। विदेशी बाजारों में तेजी के बाद भी घरेलू मार्केट में तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है, सोयाबीन की कीमतों में सुधार देखने को मिला है, तो वहीं सरसों और मूंगफली की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है। दोस्तों, एक्सपर्ट्स के मुताबिक इंडोनेशिया द्वारा निर्यात खोले जाने के बाद विदेशों में सूरजमुखी को छोड़कर सोयाबीन, पामोलिन तेलों के दाम में लगभग 100 डॉलर की कमी आई है। आपको ये भी बता दें कि ऊँचे दाम पर देशों में आयात घटा है और स्थानीय मांग की पूर्ति सोयाबीन, मूंगफली और बिनौला और सरसों से की जा रही है। इसमें सबसे अधिक दबाव सरसों पर देखा जा रहा है, जो कि आयातित तेलों से कहीं सस्ता बैठता है। आयातित तेलों की मांग भी नहीं के बराबर है, जिससे पिछले साल के मुकाबले इस बार अप्रैल में आयात लगभग तेरह फीसदी घटा है। क्या कुछ पूरी खबर है, देखिए विस्तार से।
बाजार सूत्रों ने बताया कि पिछले सप्ताह के मुकाबले बीते सप्ताह सरसों के दाने का भाव सौ रुपये टूटकर सात हज़ार पाँच सौ पंद्रह से लेकर सात हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुआ। सरसों दादरी तेल की अगर बात की जाए तो दो सौ पचास रुपये टूटकर समीक्षाधीन सप्ताहांत में पंद्रह हज़ार पचास रुपये क्विंटल पर बंद हुआ था। वहीं सरसों पक्की घानी और कच्चे घानी तेल की कीमतें भी क्रमशः चालीस चालीस रुपये के नुकसान के साथ क्रमशः अगर बात की जाए तो दो हज़ार तीन सौ पैंसठ और दो हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपये और दो हज़ार चार सौ पाँच से लेकर दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये टिन यानी पंद्रह किलो पर बंद हुई। सूत्रों ने कहा कि विदेशी बाजारों में तेजी के बावजूद डीओसी मांग होने से समीक्षाधीन सप्ताह में सोयाबीन दाने और सोयाबीन लूज के थोक भाव क्रमशः पच्चीस पच्चीस रुपये लाभ के साथ सात हज़ार पच्चीस और सात हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये और छः हज़ार सात सौ पच्चीस से लेकर छः हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुए। सोयाबीन की अगर बात की जाए तो सोयाबीन दिल्ली का थोक भाव अगर देखा जाए तो चार सौ रुपये टूटा है। गिरावट के आम रुख के अनुरूप समीक्षाधीन सप्ताह में सोयाबीन तेल कीमतें नुकसान के साथ बंद हुई। सोयाबीन दिल्ली का थोक भाव चार सौ रुपये की नुकसान के साथ सोलह हज़ार छः सौ पचास रुपये, सोयाबीन इंदौर पाँच सौ रुपये की गिरावट सोलह हज़ार पाँच रुपये और सोयाबीन डीगम का भाव तीन सौ रुपये की गिरावट के साथ पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुआ है।
आपको बता दें कि पूर्व सप्ताहांत के बाद भाव के मुकाबले समीक्षाधीन सप्ताह में मूंगफली तेल तिलहन के भाव भी नुकसान दर्शाते बंद हुए हैं। मूंगफली दाना एक सौ पच्चीस रुपये और मूंगफली तेल गुजरात दो सौ रुपये की गिरावट के साथ छः हज़ार सात सौ दस से लेकर छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपये और पंद्रह हज़ार छः सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुआ है। मूंगफली सॉल्वेंट रिफाइंड का भाव भी पच्चीस रुपये टूटकर दो हज़ार छः सौ पच्चीस से लेकर दो हज़ार आठ सौ पंद्रह रुपये प्रति टिन पर बंद हुआ। समीक्षाधीन सप्ताह में विदेशी बाजारों में अधिक कीमत होने के वजह से कच्चे पाम तेल यानी सीपीओ के भाव भी पाँच सौ रुपये टूटकर चौदह हज़ार आठ सौ पचास रुपये क्विंटल, पामोलिन दिल्ली का भाव देखा जाए तो छः सौ रुपये टूटकर सोलह हज़ार तीन सौ पचास रुपये और पामोलिन कांडला का भाव पाँच सौ बीस रुपये टूटकर पंद्रह हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुआ है। समीक्षाधीन सप्ताह में बिनोला तेल का भाव तीन सौ पचास रुपये टूटकर पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुआ। तो सबसे अधिक दबाव सरसों पर दिखाई दिया। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बाजार सूत्रों ने कहा है कि इंडोनेशिया द्वारा निर्यात खोलने जाने के बाद विदेशी में सूरजमुखी को छोड़कर सोयाबीन, पामोलिन तेल के दाम में लगभग सौ डॉलर की कमी हुई है। ऊंचे दाम पर देश में आयात घटा है और स्थानीय मांग की पूर्ति देशी तेल यानी सोयाबीन, मूंगफली, बिनौला और सरसों से की जा रही है। इसमें सबसे अधिक दबाव सरसों पर है, जो आयातित तेलों से कहीं सस्ता बैठता है। आयातित तेलों की मांग भी नहीं के बराबर है, जिससे पिछले साल के मुकाबले इस बार अप्रैल में आयात लगभग तेरह प्रतिशत घटा है। सरसों का भारी मात्रा में बन रहा है रिफाइंड। जी हाँ, आपको बता दें कि सूत्रों ने यह भी बताया कि हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश जैसे उत्तर भारतीय राज्यों में सरसों का भारी मात्रा में रिफाइंड बनाया जा रहा है, लेकिन आयातित तेलों की कमी को इन तेलों से पूरा करने की भी एक सीमा है। इसके कारण आने वाले दिनों में सरसों जैसे तिलहन की किल्लत पैदा हो सकती है। आने वाले दिनों में खाद्य तेल आपूर्ति की दिक्कतों से बचने के लिए सरकारी खरीद एजेंसियों को सरसों जैसे तिलहनों का स्टॉक बना लेना चाहिए और सरकार को खुदरा कारोबार में जहां धांधलेबाजी हो रहे उसे रोकने का इंतजाम करना चाहिए।
तो फिलहाल दोस्तों इस शो में इतना ही। आप देखते रहिए Ajayastromoneyguru.